हिंद। आज का वीडियो आप लोगों के लिए बहुत ही ज़्यादा खास है। जो आप लोग क्लास टेंथ में और 2024 में हिंदी का पेपर दोगे तो ये वीडियो आप लोगों के लिए बहुत ही ज़्यादा खास है। आज के इस वीडियो में आप लोगों को यहाँ पर वायरल पेपर के बारे में बताऊंगा, इसको हल करके भी बताऊंगा, सारे क्वेश्चन आप लोगों को हल करके बताऊंगा। और आप लोगों को इस वीडियो से एक फ़ायदा होगा कि इससे आपको ये पता चल जाएगा कि कौन से प्रश्न का उत्तर कहाँ पर कितने नंबर का देना है और कौन से प्रश्न कहाँ पर पूछे जाते हैं और क्या क्या पूछा जाता है। ये सारी चीज़ें जो पता चल गई तो बड़ी आसानी से आप लोग पेपर को सॉल्व कर पाओगे। तो ध्यान से वीडियो को देखना और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर देना। सेम इसी प्रकार से आपके बोर्ड एग्जाम में पेपर आएगा, सेम इसी पैटर्न पर आएगा। ये 2023 का पेपर है लेकिन सेम इसी पैटर्न पर आएगा। अब बहुत सारे क्वेश्चन भी इसी में से पूछे जाएंगे, तो इसको सॉल्व करके बताऊंगा पूरे पेपर को। तो ध्यान से वीडियो को देखना। यहाँ पर लिखा होगा अनुक्रमांक, नाम लिखा होगा, बाकी 901 ये लिखा होगा, बाकी ये यहाँ पर सेट नंबर होगा और हिंदी 2024 लिखा होगा। 70 नंबर का पूर्णांक होगा। ध्यान से वीडियो को देखना, तभी आप लोगों को समझ में आएगा। सॉल्व करके बताऊंगा जिससे आप लोगों को बहुत ज़्यादा हेल्प मिलेगी। और कमेंट में बताना, अब आपके बोर्ड एग्जाम में बहुविकल्पी क्वेश्चन पूछे जाएंगे तो और कमेंट में बताना कि 20 में से आपको कितने क्वेश्चन मालूम थे। तीन घंटा पंद्रह मिनट टाइम होगा। उसके बाद में निर्देश ये आपको अच्छी तरीके से पढ़ लेना है। इससे क्या होगा, आपको समझ में आ जाएगा कि कौन से प्रश्न करने हैं और कौन से प्रश्न नहीं करने हैं। तो यहाँ पर लिखा प्रारंभ के जो पंद्रह मिनट होते हैं ये परीक्षार्थियों को प्रश्न पत्र पढ़ने के लिए क्या होता है, निर्धारित होते हैं, ये तो आपको मालूम होगा। उसके बाद में प्रश्न पत्र दो खंड, खंड आ एवं खंड बा में विभाजित होगा। उसके बाद में तीसरा है प्रश्न पत्र के खंड आ में बहुविकल्पी प्रश्न है जिनके सही विकल्प का चयन करके आपको ओ एम आर सीट में भरना होगा। देखिए तीन घंटा टाइम होगा जिसमें एक घंटा आपको ओ एम आर सीट में भरना होगा। मैंने इस पर वीडियो बना दिया कि बोर्ड एग्जाम में कॉपी कैसे लिखी जाती है, तो वो वीडियो जरूर देख लेना। और बाकी जो दो घंटा टाइम रहेगा ये आपको कॉपी में लिखना होगा। और जो ओ एम आर सीट में आपको भरना है तो काले अथवा नीले बॉल पॉइंट पेन का ही यूज़ करना, आपको जल वाले पेन नहीं यूज़ करना, ना ही आपको नीले ना ही आपको हरे कोई भी पेन नहीं यूज़ करना। मतलब आपको केवल नीले और काले ही बॉल पॉइंट पेन का यूज़ करना, ना ही आपको लाल ना ही आपको हरे ना ही आपको जल वाले पेन नहीं यूज़ करना है बोर्ड एग्जाम में, ये ध्यान रखना। बाकी खंड आ में बहुविकल्पी प्रश्न है तो एक आपको अंक मिलेगा एक प्रश्न का। और बाकी इसमें देखिए माइनस मार्किंग नहीं होते हैं, चाहे आप लोग सही करें या फिर गलत। अब यहाँ से शुरू होता है। कमेंट में बताना कि बीच में से आपको कितने मालूम हो। पूरा पेपर आपको सॉल्व करके दिखाऊंगा और कहाँ पर कौन से क्वेश्चन पूछे जाते हैं, कितने नंबर के पूछे जाते हैं, ये भी आपको बताता चलूंगा। तो यहाँ पर पहला क्वेश्चन, हंस पत्रिका के संपादक कौन थे? प्रेमचंद की, गुलाब राय की, यहाँ पर इलास चंद्र जोशी की, यहाँ पर जयशंकर प्रसाद। तो इसका राइट आंसर हंस पत्रिका के संपादक कौन थे, तो यहाँ पर प्रेमचंद्र हो जाएंगे। बहुत सिंपल सा। अगला यहाँ पर शुक्ल युग के प्रसिद्ध उपन्यासकार कौन है? शुक्ल युग या फिर यहाँ पर छायावादी युग, तो रा, रागे यहाँ पर रांगे राघव होगा कि धर्मवीर भारती होगा कि भगवती चरण वर्मा होगा कि मन्नू भंडारी होगा। तो राइट आंसर यहाँ पर शुक्ल युग के प्रसिद्ध उपन्यासकार कौन है, तो भगवती चरण वर्मा जी हैं। राइट आंसर यहाँ पर सी वाला हो जाएगा।
अगला है उसी प्रकार से नीड़ का निर्माण किस विधा की रचना है, कहानी है कि आत्मकथा है कि उपन्यास है कि निबंध है। तो देखिए जो नीड़ का निर्माण किस विधा की रचना है, तो यहाँ पर ये आत्मकथा एक है या क्या है, यह एक आत्मकथा है। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और इनको तैयार भी करके जाना एग्जाम से पहले। ये बीसों क्वेश्चन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इनमें से कम से कम देखिए आपके जो बोर्ड एग्जाम होते हैं इनमें सात सेट होते हैं, तो ये कम से कम सभी सेटों में ये पूछे हंड्रेड परसेंट यही क्वेश्चन पूछे जाएंगे, लेकिन ये कंफर्म नहीं होगा कि इनमें से आपके बोर्ड एग्जाम में कितने आएंगे। तो आपको ये सारे क्वेश्चन तैयार ही तैयार करके जाना है। अगला यहाँ पर चेखव एक इंटरव्यू के लेखक हैं, ये कौन है, ये भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। राजेंद्र यादव की, रामविलास शर्मा है कि प्रभाकर माचवे है कि देवेंद्र सत्यार्थी है। तो इसका राइट आंसर ए वाला हो जाएगा। कौन से हो जाएंगे, राजेंद्र यादव हो जाएंगे। राइट आंसर यहाँ पर चौथे का ए वाला हो जाएगा। अगला यहाँ पर ध्रुव स्वामिनी के रचनाकार कौन है, ये ध्रुव स्वामिनी यह एक नाटक है। प्रेमचंद्र है कि हरिशंकर, यहाँ पर हरि हरिकृष्ण प्रेमी है कि यहाँ पर जयशंकर प्रसाद है कि यहाँ पर राम कुमार वर्मा है। तो देखिए ध्रुव स्वामिनी के नाटक के रचनाकार कौन है, तो ये जयशंकर प्रसाद जी हैं। ध्यान रखना है, ध्रुव स्वामिनी या चंद्रगुप्त, स्कंदगुप्त, ये सभी नाटक के कौन से, इनके किसके रचनाकार हैं, तो ये जयशंकर प्रसाद की ये सभी रचनाएं हैं, ध्यान रखना है। अगला है यहाँ पर रीतिकाल की रचना है। देखिए जो श्री रामचरितमानस है ये यहाँ पर भक्ति काल की रचना है। प्रिय प्रवास ये यहाँ पर अयोध्या सिंह उपाध्याय की रचना है। प्रेम माधुरी ये यहाँ पर भारतेंदु हरिश्चंद्र की है। और जो रामचंद्रिका ये क्या है, यह रीतिकाल की रचना है, ध्यान रखना है, रीतिकाल की पूछी गई है। तो उसके बाद में अगला यहाँ पर ये रीतिकाल की रचना है, डी वाला इसका राइट आंसर हो जाएगा। तार सप्तक का संपादन प्रकाश वर्ष या फिर संपादन कब हुआ था, तो 1919 ईस्वी में हुआ था कि 1943 की 1953 की यहाँ पर 1942। तो देखिए तार सप्तक का प्रकाशन कब हुआ था, तो 1943 ईस्वी में हुआ था, ध्यान रखना बी वाला इसका राइट आंसर हो जाएगा। और इसके जो पूछे जाए संपादन कौन थे, संपादक कौन थे, तो सच्चिदानंद हीरानंद वात्स्यायन अज्ञेय जी थे। ये ध्यान रखना बहुत बार पूछा गया है, आपके बोर्ड एग्जाम में बहुत ज़्यादा आने की ये संभावना है। अगला यहाँ पर लोकायतन के रचनाकार कौन है, सूर्यकांत त्रिपाठी निराला की, जयशंकर प्रसाद की, सुमित्रा नंदन पंत की, महादेवी वर्मा। देखिए ये और आप लोगों को बता दूं, सूर्यकांत त्रिपाठी निराला, जयशंकर प्रसाद, सूर्यकांत सुमित्रा नंदन पंत और महादेवी वर्मा, ये चारों क्या हैं, ये छायावादी युग के कवि हैं, तो ये ध्यान रखना। बाकी लोकायतन किसकी रचना है, तो सूर्यकांत त्रिपाठी निराला जी की है। राइट आंसर यहाँ पर ए वाला हो जाएगा। अभी आप लोगों को और सारी चीज़ें बताऊंगा कि संदर्भ कित, कितने नंबर का पूछा जाता है, कैसे लिखना है, उसके बाद में जीवन परिचय, सारी चीज़ें आप लोगों को बताऊंगा। तो ध्यान से वीडियो को देखना, बाकी इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर देना और चैनल पर पहली बार आए चैनल को सब्सक्राइब भी कर लेना। आपको हर एक वीडियो मिलेंगे, कुछ भी पूछना हो कमेंट में पूछ सकते हैं। तो यहाँ पर अगला है बहुर अकेला के रचनाकार कौन है, ये बहुत ज़्यादा न्यू क्वेश्चन है, आ सकता है आपके बोर्ड एग्जाम में। अशोक वाजपेयी, केदारनाथ सिंह है कि गजानन माधव मुक्तिबोध है कि नरेंद्र शर्मा है। तो राइट आंसर यहाँ पर बहुर अकेला के रचनाकार कौन है, तो अशोक वाजपेयी जी हैं। राइट आंसर यहाँ पर ये पहला वाला हो जाएगा, ए वाला इसका राइट आंसर हो जाएगा नवे का।
अगला यहाँ पर रीत काल की समयावधि है, तो देखिए सोलह सौ सोलह सौ से यहाँ पर सोलह सौ सोलह तक की, यहाँ पर अठारह सौ अठारह सौ ईस्वी तक की, यहाँ पर अठारह सौ तैंतालीस से अठारह सौ, यहाँ सोलह सौ तैंतालीस से अठारह सौ तैंतालीस ईस्वी तक की, सोलह सौ सोलह से यहाँ पर सोलह सौ बत्तीस ईस्वी तक। तो रीत काल की समयावधि कितनी है? तो सोलह सौ तैंतालीस से अठारह सौ तैंतालीस ईस्वी तक। ध्यान रखना, बहुत बार पूछा गया है, इनमें से एक क्वेश्चन जरूर आएगा, रीत काल या आधुनिक काल या फिर यहाँ पर भक्ति काल, कोई भी पूछ सकता है समयावधि, तो आप लोग याद कर लेना। बाकी अब यहाँ पर जो रस, छंद, अलंकार, उपसर्ग, प्रत्यय, समास, पर्यायवाची, ये सारी चीज़ें अब आपके बोर्ड एग्जाम में एक एक नंबर के पूछे जाएंगे, बहुविकल्पी क्वेश्चन, ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन में पूछे जाएंगे, तो ध्यान रखना है। रस, छंद, अलंकार, उपसर्ग, प्रत्यय, समास और पर्यायवाची और संधियाँ और शब्द विभक्ति, ये सारी चीज़ें, शब्द रूप विभक्तियाँ, ये सारी चीज़ें एक एक नंबर की पूछी जाएंगी अब आपके बोर्ड एग्जाम में। तो यहाँ पर हास्य रस का स्थायी भाव क्या है? तो यहाँ पर हास हो जाएगा। और आपके क्लास टेंथ में देखिए दो ही रस हैं, हास्य रस और करुण रस। तो हास्य रस का स्थायी भाव क्या हो जाएगा? हास होगा। और करुण रस का स्थायी भाव क्या होता है? शोक होता है, ये ध्यान रखना है। बाकी इसके उदाहरण तैयार कर लेना, मैंने इस पर वीडियो बना दिया है। अगला यहाँ पर जहाँ पर उपमेय में उपमान की किसी, क्या बता रहा है, किसी उपमान में गुणधर्म के आधार पर समानता बताई जाए तो वहाँ पर कौन सा अलंकार हो जाएगा? रूपक की उपमा की यहाँ पर उत्प्रेक्षा की अनुप्रास। देखिए आपके क्लास टेंथ में रूपक, उपमा और उत्प्रेक्षा ये तीन ही अलंकार पूछे जाएंगे, तो आपको इनको परिभाषा सहित उदाहरण सहित आपको तैयार कर लेना है। तो जहाँ पर उपमेय में किसी उपमान के गुणधर्म के आधार पर समानता बताई जाए तो वहाँ पर उपमा अलंकार होता है। उपमा अलंकार की परिभाषा ये हो गई। बाकी इसके उदाहरण कौन है? पीपर पात सरिस मंडोला, जिसमें सा का प्रयोग किया गया है वहाँ पर क्या होगा? जैसे हरिपद कोमल कमल से, तो इसमें क्या होगा? ये उपमा अलंकार होंगे, ये ध्यान रखना है। तो रस छंद मैंने बता दिया, अलंकार, ये सारी चीज़ें एक एक नंबर की पूछी जाएंगी। उसके बाद में यहाँ पर अगला कौन सा है? रस, छंद, अलंकार। और देखिए आपके जो क्लास टेंथ में दो ही छंद हैं, रोला और सोरठा छंद है, ये ध्यान रखना है। इससे क्या होगा, आप लोग दो ही तैयार करना है, सभी नहीं तैयार करना है। <clears throat> यहाँ पर कौन है? रोला छंद के प्रत्येक चरण में कितनी मात्राएं होती हैं? तो देखिए रोला छंद के प्रत्येक चरण में चौबीस मात्राएं होती हैं, राइट आंसर यहाँ पर बी वाला हो जाएगा। और सोरठा छंद में प्रथम और तृतीय चरण में ग्यारह ग्यारह मात्राएं होती तथा दूसरे और चौथे चरण में तेरह तेरह मात्राएं होती है, ये ध्यान रखना है। बाकी रोला में प्रत्येक चरण में यहाँ पर चौबीस मात्राएं होती है। उसके बाद में यहाँ पर अनुग्रह शब्द में प्रयुक्त उपसर्ग, देखिए उपसर्ग अनु होगा कि अ होगा, अनु होगा कि ग्रह होगा, तो राइट आंसर अनुग्रह में शब्द उपसर्ग, यहाँ पर उपसर्ग बताना है तो सी वाला इसका राइट आंसर होगा, अनु होगा। देखिए उपसर्ग का मतलब होता है किसी शब्द के पहले, जैसे यहाँ पर कोई शब्द है, जैसे यहाँ पर कोई शब्द दिया गया है, जैसे मान दिया गया है, मान कोई शब्द है, इससे पहले जो अब जोड़ दिया जाएगा तो ये जो अब है ये क्या है, यह एक उपसर्ग है, मतलब किसी शब्द के पहले जोड़ना उसी को क्या हम बोलते हैं, उपसर्ग बोलते हैं। प्रत्यय का मतलब होता है किसी शब्द के आखिरी में जोड़ना, तो राइट आंसर यहाँ पर सी वाला हो जाएगा।
अगला है यहाँ पर आई प्रत्यय जोड़कर कौन सा यहाँ पर शब्द बन जाएगा। देखिए महानता बनेगा नहीं, देखिए मैंने बताया प्रत्यय का मतलब होता है किसी शब्द के आखिरी में जोड़ना। तो देखिए यहाँ पर जो लिखाई है ये क्या होगा, इसी में ये प्रत्यय होगा। राइट आंसर यहाँ पर ये हो जाएगा, क्योंकि देखिए कोई लिख शब्द था तो इसी में आई जोड़ दिया गया, जब आई जोड़ दिया गया तो ये लिखाई बन गया। तो ध्यान रखना है राइट आंसर यहाँ पर बी वाला हो जाएगा। अगला यहाँ पर पंचवटी में समास कौन सा है, कौन सा समास है? और समास आपके बोर्ड एग्जाम में दो ही हैं, द्विगु और द्वंद्व। द्विगु में क्या होता है, संख्यावाचक होता है, द्वंद्व में और का लोप होता है। जैसे माता पिता, जैसे कोई शब्द माता और यहाँ पर पिता दिया गया है तो समझ जाना यहाँ पर ये द्वंद्व समास है। और जिसमें और का लोप हो, जैसे त्रिफला हो गया, पंचवटी, नवरत्न, सप्तऋषि, इसमें सभी में द्विगु समास हो जाएगा। तो राइट आंसर पंचवटी में यहाँ पर द्विगु समास हो जाएगा। राइट आंसर यहाँ पर सी वाला होगा। अगला यहाँ पर सूरज का तत्सम रूप क्या होगा, तो सूर्य होगा, बहुत सिंपल सा, ए वाला इसका राइट आंसर। बाकी मैंने बताया संधि, यण संधि आपके बोर्ड एग्जाम में पूछी जाएगी। स्वागतम का संधि विच्छेद क्या होगा, स्वा प्लस आगतम होगा, नहीं, सुधन आगतम, यही राइट आंसर यहाँ पर ये वाला हो जाएगा। बाकी ये भी नहीं होगा, ये भी नहीं होगा, ये भी नहीं होगा, तो राइट आंसर सुधन आगतम हो जाएगा। अगला यहाँ पर फलात शब्द का यहाँ पर विभक्त एवं वचन बताना है। द्वितीय विभक्त एक वचन होगा कि तृतीय विभक्त बहुवचन की, षष्ठी विभक्त बहुवचन की, यहाँ पर पंचमी विभक्त एक वचन हो जाएगा। तो क्या होगा, फलात, तो राइट आंसर यहाँ पर पंचमी विभक्त और एक वचन, राइट आंसर यहाँ पर उन्नीसवें का डी वाला हो जाएगा। अगला यहाँ पर आखिरी है हंसत शब्द का पुरुष एवं वचन बताना है। अभी और सारी चीज़ें बताऊंगा, रस यहाँ पर जो आपके संदर्भ, ये सारी चीज़ें कैसे और कितने नंबर की पूछा पूछी जाती है, तो ध्यान से वीडियो को देखना तभी आप लोगों को समझ में आएगा, बीच में ही छोड़कर मत जाना। तो देखिए इसमें राइट आंसर इसका कौन सा हो जाएगा, सी वाला होगा, प्रथम पुरुष एक वचन हो जाएगा। तो ये बीस क्वेश्चन थे, कमेंट में बताना कि बीस में से आपको कितने मालूम थे। अब चलते हैं ऑब्जेक्टिव जो आपको कॉपी में लिखना होगा। मैंने वीडियो बना दिया है कि बोर्ड एग्जाम में कॉपी कैसे लिखी जाती है, तो वो वीडियो जरूर देख लेना, उससे आप लोगों को बहुत ज़्यादा हेल्प मिलेगी। इससे क्या होगा, आपको समझने में आसानी होगी। इक्कीसवां क्वेश्चन पूछा जाता है और ये छः नंबर का पूछा जाएगा। इसमें क्या पूछा जाता है, निम्नलिखित गद्यांश पर आधारित दिए गए प्रश्नों, तीन प्रश्नों के आपको उत्तर देना है। इसमें देखिए अथवा करके दो पूछे जाएंगे, का वाला पूछा जाएगा, एक गद्यांश होगा, तीन क्वेश्चन होंगे, इन्हीं के आपको आंसर देना होगा। और यहाँ पर खा पूछा जाएगा। अथवा का मतलब होता है एक, आपको एक करना है, चाहे ऊपर वाले का आंसर दो या फिर नीचे वाले का आंसर दो। मैंने इस पर वीडियो बना दिया कि संदर्भ कैसे लिखा जाता है, तो वो वीडियो जरूर ही देख लेना। इसमें देखिए क्या उपयुक्त गद्यांश का पाठ का नाम और लेखक का नाम बताना है, रेखांकित अंश की व्याख्या करना है, जो ये रेखा खींची हुई है इसी की केवल व्याख्या करना है, तीन ही लाइन की। बाकी एक प्रश्न होगा उसी को आपको हल करना होगा। पहले क्या करना है, इस पर इस पैराग्राफ को पढ़ना है, उसी उसके बाद में इसके पाठ का नाम मालूम होगा और लेखक का नाम मालूम होगा, तो बड़ी आसानी से इसको लिख पाओगे। तो ये किस पाठ से लिया गया है। दूसरी बात है जो इस संबंध में विचारणीय है कि यह संस्कृत अथवा सामूहिक चेतना ही हमारे देश का प्राण है।
तो समझ जाइए कि भारतीय संस्कृत से लिया गया संस्कृत शब्द दिया है तो भारतीय संस्कृत नामक पाठ से लिया गया है। इसके लेखक कौन है? डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद हैं। उसके बाद में अथवा करके दूसरा पूछा जाता है। मैंने बताया एक आपको लिखना है, इक्कीसवें प्रश्न में आपको केवल एक ही लिखना है, दोनों नहीं लिखने हैं, ये आपको ध्यान रखना है। अथवा का मतलब होता है एक। अगला है, मैं ब्राह्मणी हूँ, मुझे तो धर्म अतिथि देवों का उपासना का पालन करना चाहिए, परंतु यह यहाँ नहीं नहीं सब विधर्मी दया के पात्र हैं नहीं। तो समझ जाए कि इसमें क्या ममता नामक पाठ से लिया गया है। देखिए ममता ने कहा, तो ममता जयशंकर प्रसाद इसके लेखक हैं, ममता नामक पाठ है। बाकी आप लोग इसको मैंने वीडियो बना दिया तो आप लोग वो वीडियो देख लेना। छः नंबर पक्के हो जाएंगे, दो नंबर इसके मिलते हैं, दो नंबर इसके मिलते हैं, दो नंबर इसके मिलते हैं। कुल मिलाकर ये जो पैराग्राफ पूछा जाता है इक्कीसवां प्रश्न छः नंबर का पूछा जाता है। उसके बाद में बाईसवां क्वेश्चन क्या उसी प्रकार से ये पद्यांश होगा, इसमें भी दो क्वेश्चन होंगे, इनमें से आपको एक करना होगा। पद्यांश पर आधारित दिए गए तीन प्रश्नों के उत्तर देना, इनमें से आपको तीन क्वेश्चन दिए होंगे, ये एक पद्यांश होगा, इसी को पढ़ करके आपको तीन आंसर देने होंगे, संदर्भ लिखना होगा, रेखांकित अंश की व्याख्या करना होगा और एक प्रश्न होगा उसी के आपको आंसर देना होगा। तो देखिए ये साहे वार पर वार अंत तक लड़ी वीर वाला सी, आहुत सी गिर चढ़ी चिता पर चमक उठी ज्वाला सी, बढ़ जाता है मान वीर का रण में बलि होने से, मूल्यवती होती सोने की भस्म यथा सोने से। तो ये देखिए इसके कवि कौन है, यहाँ पर सुभद्रा कुमारी चौहान जी हैं। बाकी ये किससे लिया गया है, तो यहाँ पर ये झांसी की पाठ से लिया गया है, रानी यहाँ पर झांसी की यहाँ पर पाठ से लिया गया, आप लोग देख लेना। बाकी यहाँ पर अगला अथवा करके पूछा जाएगा एक और, मैंने बताया अथवा का मतलब होता है एक, चाहे ऊपर वाले का आंसर दो या नीचे वाले का। तो ये देखिए मणिमय कनक नंद कै आंगन बिंब पकड़िबे धावत, और कबहु निरख हरि आप छाह को कर सौ पकड़न चाहत। ये देखिए यहाँ पर सूर दिया गया है तो ये सूरदास के पद से लिया गया है, देख लेना, कमेंट करना, मैं आप लोगों को इस पर वीडियो बना दूंगा। ये भी यहाँ पर दो नंबर का ये पूछा जाता है, दो नंबर का ये, दो नंबर का ये, कुल मिलाकर ये भी छः नंबर का बाईसवां क्वेश्चन पूछा जाता है। इसमें आपको संदर्भ लिखना होता है, रेखांकित अंश की व्याख्या करना होता है, केवल जहाँ जहाँ रेखा खींची हुई उसी की केवल आपको व्याख्या करना है। तो समझ में आया। उसके बाद में अगला अगला यहाँ पर पूछा जाएगा तेईसवां क्वेश्चन, इसमें क्या निम्नलिखित गद्यांश गद्यावतरणों में किसी एक का अवतरण का संदर्भ सहित हिंदी में अनुवाद करना होगा। इसमें भी का और खा होंगे, अथवा करके दो पैराग्राफ पूछे जाएंगे, इनमें से आपको एक करने होंगे। ये संस्कृत गद्यांश से लिया गया है। तो इसमें देखिए ये कौन से पाठ से लिया गया है, तस्य ताम वार्ता श्रुता चा चतुरा ग्रामीणा अक अकथयत। तो ये किससे किस पाठ से लिया गया, प्रबुद्धो ग्रामीणा से लिया गया है। ध्यान रखना, इसको याद कर लेना, बहुत ज़्यादा ये इंपॉर्टेंट है। अगला यहाँ पर वाराणसी सुविख्याता प्राचीना नगरी इयम विवम सलिल तरंगाया गंगाया कूले स्थिता। तो ये देखिए वाराणसी पाठ से लिया गया और ये पाँच नंबर का पूछा जाएगा, दो नंबर का संदर्भ होगा और पाँच, तीन नंबर का अनुवाद करने को आएगा। अथवा करके दो पैराग्राफ आएंगे, इनमें से आपको एक करना है, ये ध्यान रखना। चौबीसवां क्वेश्चन उसी प्रकार से श्लोक पूछे जाएंगे दो, इनमें से आपको एक करने हैं श्लोक, इसमें भी आप दो नंबर के यहाँ पर संदर्भ, दो नंबर का संदर्भ और तीन नंबर का यहाँ पर अनुवाद करने को आएगा, तो ध्यान रखना इनमें से आपको एक करने हैं, ये ध्यान रखना है। बाकी पच्चीसवां क्वेश्चन उसी प्रकार से ये क्या पूछा जाएगा, इसमें लिखा है स्वपठित खंड काव्य के आधार पर निम्नलिखित प्रश्नों के एक प्रश्न का उत्तर दीजिए। इसमें देखिए ये अपने अपने ज़िले पर आधारित होता है, जैसे मुक्तिदूत किसी दूसरे ज़िले में आएगा, उस, उसके बाद में ज्योति जवाहर किसी दूसरे के ज़िले में आएगा, तो ये ध्यान रखना है। और ये तीन नंबर का पूछा जाएगा। तो देखिए जैसे उस जिसी इसी प्रकार से जैसे यहाँ पर अग्र पूजा, आप कमेंट में बताना कि आपके ज़िले में कौन सा यहाँ पर खंड काव्य पूछा जाता है। जैसे हमारे यहाँ पर हरदोई ज़िले में जयसुभाष खंड काव्य है, उसी प्रकार मातृभूमि किसी और ज़िले में आता होगा, कर्ण खंड काव्य और ज़िले में आता होगा, तुमुल खंड काव्य और ज़िले में आता होगा। तो देख लेना ये तीन नंबर का पूछा जाता है, एक ही आपको करने हैं, ये सभी नहीं करना है, ध्यान रखना है। बहुत सारे लोग ये सभी क्वेश्चन करते हैं, लेकिन आपको जो आपके ज़िले में हो वही आपको खंड काव्य करना है, ये आपको ध्यान रखना है। पच्चीसवां क्वेश्चन पूछा जाएगा और तीन नंबर का पूछा जाएगा, एक ही क्वेश्चन करना है, जो आपके ज़िले में खंड काव्य हो वही आपको करना है। उसके बाद में छब्बीसवां क्वेश्चन पूछा जाएगा कि निम्नलिखित लेखों में से किसी एक लेखक का जीवन परिचय देते हुए उनकी एक प्रमुख रचना का नाम लिखिए। तीन नंबर का जीवन परिचय, तीन नंबर का जीवन परिचय होगा, दो नंबर की रचना यहाँ पर पूछी जाएगी। तो देखिए तीन होंगे, इनमें से आपको एक करने हैं जो आपको मालूम हो। उसी प्रकार से खावाला होगा, इसमें भी आपको तीन जीवन परिचय दिए होंगे, इनमें से आपको एक का जीवन परिचय का आंसर आपको लिखना है, तो तीनों नहीं करने, ये ध्यान रखना है। कवि में भी आपको एक करना है और इसमें लेखक में भी आपको एक करना है, ये पाँच पाँच नंबर के अब पूछे जाते हैं, ध्यान रखना है। उसके बाद में यहाँ पर अगला पूछा जाएगा सत्ताईसवां क्वेश्चन, अपनी पाठ्यपुस्तक से कंठस्थ कोई एक श्लोक लिखिए जो इस प्रश्न पत्र में ना आया हो। आपको कम से कम तीन या चार श्लोक याद कर लेना है, क्योंकि दो तो यहाँ पर आपके यहाँ पर प्रश्न पत्र में आते हैं, तो आपको तीन कम से कम यहाँ पर श्लोक याद करके जाना है। जो इस प्रश्न पत्र में ना आया हो वो आपको श्लोक लिखने हैं। बाकी अट्ठाईसवें क्वेश्चन होते हैं, ये दो इसमें करने हैं, चार क्वेश्चन होंगे, इनमें से आप पाँच क्वेश्चन होंगे, इनमें से आपको दो प्रश्न करने हैं। ये प्रश्नों के उत्तर संस्कृत से लिए होते हैं और ये चार नंबर के पूछे जाते हैं, दो दो नंबर के। आखिरी यहाँ पर उनतीसवां क्वेश्चन नौ नंबर का पूछा जाता है, ये निबंध, मैंने इस पर भी वीडियो बना दिया है और इसमें भी आपको एक निबंध लिखना है इन पांचों में से, जो भी आपको मालूम है, जैसे जीवन में विज्ञान का महत्व, विद्यार्थी और अनुशासन, वनों के लाभ, देश प्रेम की यहाँ पर आतंकवाद कारण एवं निवारण, तो इनमें से आपको एक पर ही निबंध लिखना है। तो इसी प्रकार से आपके boardexam में पेपर आएगा, सेम इसी पैटर्न पर आएगा, इनमें से बहुत सारे क्वेश्चन भी पूछे जाएंगे। तो उम्मीद करता हूँ आप लोगों को सारी चीज़ें समझ में आ गई होंगी। तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर देना, बाकी चैनल पर पहली बार आए चैनल को सब्सक्राइब भी कर लेना, कमेंट में बताना कि अब किस विषय पर आपको यहाँ पर इसको पेपर दिखाना है। बाकी इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर जरूर कर देना। तो मिलते हैं अगले वीडियो में।